मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि D नाम के जातक एवं D नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इनका वैवाहिक जीवन कैसा होगा। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं। इस नाम के दोनों लोग अपने संबंध में, अपने जीवन में बहुत ज़्यादा ईमानदार होते हैं। इसके अलावा इस नाम के दोनों जातक अपने जीवन साथी पर भावनात्मक तौर पे बहुत ज़्यादा निर्भर होते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक ऐसे व्यक्ति के साथ में शादी करना चाहते हैं जो व्यक्ति इन्हें गंभीरता से ले। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा संवेदनशील एवं वफादार होते हैं। इस नाम के जातक अपने प्यार के मामलों में बहुत ज़्यादा सहज होते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक हमेशा अपने जीवन में जमीन से जुड़े होते हैं। इस नाम के जातक ऐसे व्यक्ति को अपना जीवन साथी बनाना चाहते हैं जिस व्यक्ति का स्वभाव, जिस व्यक्ति का व्यवहार कुछ इन्हीं के जैसा हो। मित्रों, इस नाम के लोगों को महत्वाकांक्षी लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं आते हैं। मित्रों, इस नाम के जातक कड़ी मेहनत एवं नवीन खोज की हमेशा प्रशंसा करते हैं। इस नाम के दोनों जातक बहुत ज़्यादा ज्ञानी होते हैं, इसलिए इस नाम के दोनों जातक ऐसे व्यक्ति को पसंद करते हैं जो व्यक्ति ज्ञानी हो। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक एक दूसरे की जरूरत, एक दूसरे का मूड एवं एक दूसरे की इच्छा को बहुत अच्छे से समझते हैं। इसके अलावा इन दोनों के बीच में समानता, अनुकूलता बहुत ज़्यादा होती है, जिसके कारण इन दोनों के बीच में जल्दी कोई भी परेशानी नहीं होता है। मित्रों, इस नाम के दोनों जातक अपनी अपनी छवि के अनुरूप हैं, जिसके कारण इन दोनों का संबंध स्थिर एवं सफल होगा। मित्रों, D नाम के जातक एवं D नाम के जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके दाम्पत्य जीवन, इनके वैवाहिक जीवन की बात करें तो इन दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। धन्यवाद।